देरात आए आंधी तुफान ने फत्यबाग शेत्र में एक बार फिर लोगों की जहन में खोफ पैदा कर दिया क्योंकि इस बार तो खुद्रत के कहरने भगवान को भी नहीं वक्षा फत्यबाग के गाउं वरोटा में देरात आये आधी तुफान और तेज़ बारिश के दोरान बजरंग बली के मंदिर पर आसमानी बिजिदी गिरने से मंदिर के पर खच्चे उडगए आसमानी बिजिदी गिरने से मंदिर का गुंबर तूर गया और मंदिर के अंदर की दिवारों में बड़ी दरा रहा गए फटना की जानकारी मिलने पर सुबह गाउं के सरपंच प्रतिलिधी सुनील कुमार मंदिर पोजर मंदिर का जाय चालिया मंदिर में लगा बिजिदी का मीटर तहस महस होगे और बिजिदी की सारी फिटिंग जल गई फिलहाल ग्रामिन में गाउं की बंचायत मंदिर में हुए नुपसान को ठीक करने में लगे है ग्रामिनों का माना है कि संकट उनके गाउं के उपर था लेकिन भगवान ने अपने उपर ले लिया वही बिजली गिरने से सरकारी स्कूल में लगे कंप्यूटरों को भी नुक्सान हुआ है तो के बीच में जी आसमान से बिजली गरी और मारे मंद्री जो पर बोटेगा उस पर काफी नुक्सान हुआ बिजली लगब डेड़ से दो के क्रिब गिरी और अधे गाउं में जितने भी घरते उनके बिजली के उपकरण है जो सारे नश्ट होगी फ्रीज टेलिविजन अग जो भी उपकरण है बिजली के सारे ख्राव होगे और जो पुजारी जी का घर था ना वह भी अपना मतलों नश्ट हो गया इसके बिजली गिरने के काम जी इंद एक स्पेस के लिए फत्य बासे जीते नुर्मोगा की रिपोर्ट